हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं pooja singh and welcome back to my channel accounting masterclass and this is the 40th lecture. ये हमारा 40वां लेक्चर है ऑन इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट एंड आज के लेक्चर में हम एक छोटा सा बट एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाले हैं, that is नेशनल इनकम। और ये जो पूरा टॉपिक है ना, national income and related aggregates, कोशिश करूंगी कि ये जो पूरा टॉपिक है इसको 4 से 5 लेक्चर्स में ये ओवर हो जाए। और अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात करें ना, तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जो टॉपिक है national income and related aggregate, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एग्जाम में बहुत क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान से समझना है। और एक बात और है कि स्टूडेंट्स को अभी जो मैं आने वाले लेक्चर्स में आपको 8 एग्रीगेट्स पढ़ाऊंगी, 8 रिलेटेड एग्रीगेट्स पढ़ाऊंगी नेशनल इनकम के। आपने जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, एनडीपी ये सब सुने होंगे, तो ऐसे करके 8 एग्रीगेट्स हैं जो हम डिटेल में पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स को इन एग्रीगेट्स में बहुत कंफ्यूजन होता है। इवन, अ, जब मैं भी 12th class में थी, जब मैंने ये कॉन्सेप्ट नेशनल इनकम का ये जो टॉपिक था, ये जब मैंने भी पहली बार पढ़ा था तो मुझे भी ढंग से ये समझ में नहीं आया था, मुझे बहुत कंफ्यूजन होता था, मुझे सब एक जैसे लगते थे, जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, ठीक है। बट एक चीज की गारंटी है, ये जो अभी 4 से 5 लेक्चर्स में ये जो टॉपिक मैं फिनिश करूंगी, अभी मैं 4 से 5 लेक्चर वीडियो अपलोड करूंगी इस पूरे टॉपिक नेशनल इनकम पे, ठीक है। उस लेक्चर के बाद अगर आपने वो लेक्चर ढंग से देख लिए हैं तो उस लेक्चर के बाद आपके जितने भी कंफ्यूजन है रिगार्डिंग this aggregates वो अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, इस बात की तो पूरी गारंटी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इन वीडियो लेक्चर्स को ध्यान से समझना है, राइट। तो चलिए फिर देखते हैं कि आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी कि नेशनल इनकम क्या होती है, ठीक है। फैक्टर इनकम, ट्रांसफर इनकम क्या है, normal resident and non resident of a country, ये क्या कॉन्सेप्ट है, ये क्या होता है, ठीक है। तो ये सारे ही टॉपिक हम आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं, राइट। और एक रिक्वेस्ट आपसे और है कि प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करिए कि आप किस कोर्स के हैं, आप बीबीए के हैं, बीकॉम के हैं, एमकॉम, एमबीए, इलेवेंथ ट्वेल्थ या सीए, सीएमए या बीएफएस या किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप किस कोर्स के हैं एंड किस स्टेट या किस सिटी के हैं, ये जरूर मुझे बताया करिए, ठीक है, क्योंकि इससे मुझे हेल्प मिलेगी। मैं इसके अकॉर्डिंग जो आने वाले लेक्चर्स है ना, उनमें जो कंटेंट, जो कोर्स का जो कंटेंट है ना, वो उसके अकॉर्डिंग मैं प्लान कर पाऊंगी, ठीक है। आप जिस भी कोर्स के हैं उसके अकॉर्डिंग मैं कोर्स या सब्जेक्ट या टॉपिक ला पाऊंगी, ठीक है। तो जरूर प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में अपना कोर्स जरूर बताया करिए। सो कीप कमेंटिंग। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करना बहुत जरूरी है ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, राइट। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपको एक बार ये भी बता देती हूँ कि मैं कौन-कौन से सब्जेक्ट है जो अपने चैनल पे आज की तारीख यानी दिसंबर 2021 तक कवर कर चुकी हूँ। ठीक है, तो ये आपको जो स्क्रीन पे दिख रहे हैं this is the list of subject जिनको मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ और बहुत सारे सब्जेक्ट पाइपलाइन में है जो आने वाले लेक्चर्स में मैं कवर करूंगी आज की तारीख यानी दिसंबर 2021 तक। ठीक, तो चलिए फिर हम आज का लेक्चर अब स्टार्ट करते हैं। नेशनल इनकम, ठीक है, तो वैसे तो नाम से ही समझ में आ रहा है नेशनल इनकम यानी किसी नेशन की इनकम के बारे में बात हो रही है। ठीक है, लेकिन इस इनकम में हम कौन-कौन से आइटम इंक्लूड करेंगे, किन आइटम को एक्सक्लूड करेंगे, नहीं इंक्लूड करेंगे, तो वो सारी चीजें ध्यान में रखने की है जो मैं बताने जा रही हूँ। ठीक है, वरना तो नेशनल इनकम ये वर्ड देख के हमें समझ में आ जाता है कि यानी किसी नेशन की इनकम के बारे में बात हो रही है। तो नेशनल इनकम क्या है? This is the sum total of, तो नेशनल इनकम सम होता है किसका? फैक्टर इनकम का, जो कौन अर्न करता है? Normal resident of a country, यानी किसी भी कंट्री के जो नॉर्मल रेसिडेंट होते हैं वो जो भी फैक्टर इनकम अर्न करते हैं उसका जो सम टोटल होता है ना, दैट इज नेशनल इनकम। ठीक है, और एक चीज और है, during the particular financial year, जो भी फाइनेंशियल ईयर है, जो भी Accounting ईयर है, उसमें जो अर्न करते हैं उसको कहते हैं नेशनल इनकम। ठीक है, Accounting ईयर मतलब फर्स्ट अप्रैल, ठीक है, से जो फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है, फर्स्ट अप्रैल से लेके जो थर्टी फर्स्ट मार्च तक का जो समय होता है, दैट इज फाइनेंशियल ईयर या Accounting ईयर कहते हैं। तो नेशनल इनकम क्या है? नेशनल इनकम वो फैक्टर इनकम है जो कौन अर्न करता है? Normal resident of a country. किसी भी कंट्री के जो नॉर्मल रेसिडेंट होते हैं वो जो भी फैक्टर इनकम अर्न करते हैं उसका जो सम होता है, ठीक है, उसको हम कहते हैं नेशनल इनकम। बट ये जो सम हम क्या पूरे दो साल, तीन साल, पांच साल का हम सम करते हैं? नहीं, हम हर फाइनेंशियल ईयर, हर Accounting ईयर की नेशनल इनकम कैलकुलेट करते हैं, जो होता है फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक। ठीक है, तो दिस इज नेशनल इनकम, ये है नेशनल इनकम। ठीक, अब इसमें दो बातें हैं जो बहुत ध्यान में रखनी है, इसीलिए मैंने उन्हें हाईलाइट कर दिया है। दो बातें हैं बहुत ध्यान में रखनी है। पहला क्या है, नेशनल इनकम में केवल फैक्टर इनकम इंक्लूडेड होती है, ट्रांसफर इनकम नहीं इंक्लूडेड होती है। अभी ये ट्रांसफर इनकम होती क्या है मैं बताऊंगी अभी। ठीक है, नेशनल इनकम में केवल फैक्टर इनकम इंक्लूडेड होती है, ट्रांसफर इनकम नहीं इंक्लूड होती है। ठीक, ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि नेशनल इनकम में केवल इनकम इनकम इंक्लूड करते हैं उन रेसिडेंट की जो normal resident of a country होते हैं। जो normal resident of a country होते हैं केवल उन्हीं की इनकम इंक्लूड की जाती है। जो नॉन रेसिडेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा, जो नॉन रेसिडेंट होते हैं उनकी इनकम इंक्लूड नहीं की जाती है नेशनल इनकम में। ठीक है, तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है नेशनल इनकम के रिगार्डिंग जो आपको ध्यान में रखना है कि नेशनल इनकम में केवल फैक्टर इनकम आती है, फैक्टर इनकम को इंक्लूड करते हैं, और दूसरा है कि इसमें केवल उन्हीं लोगों की इनकम इंक्लूड की जाती है जो normal resident of a country होते हैं। ठीक है, तो दिस इज नेशनल इनकम, यही होती है नेशनल इनकम।
अब सवाल ये आता है कि ये फैक्टर इनकम क्या होती है, फैक्टर इनकम क्या है, ट्रांसफर इनकम क्या है, नॉर्मल रेजिडेंट क्या है, नॉन रेजिडेंट इंडियन क्या है। तो ये सारी चीजें, नॉन रेजिडेंट इंडियन नहीं, नॉन रेजिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, ये क्या है, तो ये सारे ही टर्म्स अब मैं बताऊंगी आपको। तो सबसे पहले देखते हैं फैक्टर इनकम क्या है। तो हमने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पढ़ा था, याद है? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन यानी प्रोडक्शन में किन किन फैक्टर्स की जरूरत होती है। तो चार फैक्टर थे ना, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, ये चार थे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। तो जो हाउस होल्ड होता है, हाउस होल्ड होता है owner of the factor of production. Household के पास ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, हाउस होल्ड के पास लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप होता है। तो हाउस होल्ड जब ये फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करता है किसको, फर्म्स को, जो प्रोड्यूसिंग यूनिट्स हैं उनको जब फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करता है तो उसके बदले में हाउस होल्ड को क्या मिलता है, पेमेंट। ठीक है, हाउस होल्ड को पेमेंट मिलता है ना। सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम जब मैंने पढ़ाया था तो ये सब डिटेल में बताया था। हाउस होल्ड को पेमेंट मिलता है जब वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन प्रोवाइड करता है तो उसके बदले में उसे पेमेंट मिलता है, तो इसी को कहते हैं फैक्टर इनकम। ठीक है, फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करने के बदले में जो इनकम अर्न होती है that is called factor income. समझ में आया? फैक्टर सर्विस यानी लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। तो ये जब फैक्टर सर्विस, ठीक है, प्रोवाइड करता है हाउस होल्ड तो उसके बदले में उसे जो पेमेंट मिलती है इसी को कहते हैं फैक्टर इनकम। तो ये पेमेंट किस फॉर्म में मिलती है, ठीक है, किस फॉर्म में मिलती है? देखिए, अगर हाउ, ये जो हाउस होल्ड है अगर लैंड प्रोवाइड करता है, ठीक है, तो उसको क्या मिलता है, रेंट मिलता है। अगर लेबर प्रोवाइड करता है तो उसको क्या मिलती है, वेजेस या सैलरी मिलती है, जिसे कंपनसेशन कहते हैं। ठीक है, अगर कैपिटल प्रोवाइड करता है तो उसको क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है हाउस होल्ड को। और अगर एंटरप्रेन्योरशिप प्रोवाइड करता है तो उसको क्या मिलता है, प्रॉफिट। ठीक है, तो यही क्या है, फैक्टर इनकम। ठीक है, तो फैक्टर इनकम क्या है, फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करने के बदले में जो प्रोड्यूसिंग यूनिट है जो भी इनकम देता है, ठीक है, जो भी इनकम प्रोवाइड करता है, जो भी पेमेंट करता है, उसको कहते हैं फैक्टर इनकम। ठीक, ये देखिए यहाँ पे भी मैंने यही बात लिखी हुई है, this is factor income. Compensation, interest receive, rent receive and profit, ये क्या है, फैक्टर इनकम, राइट। अब ये इनकम दो टाइप की होती है, अभी बताया था ना, transfer income and factor income. तो फैक्टर इनकम तो आपको समझ में आ गई है, ट्रांसफर इनकम क्या होती है? तो ट्रांसफर इनकम वो इनकम होती है जो रिसीव करता है कोई भी person as a help, as a donation, as a charity. अगर चैरिटी के फॉर्म में आपको कुछ इनकम रिसीव हुई है, डोनेशन के फॉर्म में या हेल्प के फॉर्म में कुछ इनकम रिसीव हुई है, तो वो होती है ट्रांसफर इनकम। वो ट्रांसफर होके आपके पास आ रही है, आपने उसे अर्न नहीं किया है, ठीक है, आपने फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करके उसे अर्न नहीं किया है, वो as a help, as a donation आपको आया है, वो ट्रांसफर होके आया है, इसलिए वो क्या है, ट्रांसफर इनकम। ठीक है, तो ट्रांसफर इनकम क्या होती है, अनअर्न्ड इनकम, इसे अर्न नहीं किया जाता है, ये ट्रांसफर होके आती है, तो दिस इज ट्रांसफर इनकम. अब ये जो ट्रांसफर इनकम है ना, इसको नहीं, खास बात है, ट्रांसफर इनकम को नहीं कंसीडर किया जाता है when we estimate the national income. जब हम एस्टिमेट करते हैं नेशनल इनकम तब उसमें ट्रांसफर इनकम को इंक्लूड नहीं किया जाता है, उसे, उसमें किसको इंक्लूड किया जाता है, फैक्टर इनकम को।
फैक्टर इनकम क्या होती है? वो इनकम जो रिसीव करता है household for rendering factor service. Factor service provide करके हाउस होल्ड को जो भी इनकम रिसीव होती है उसे कहते हैं फैक्टर इनकम। और ये जो फैक्टर इनकम होती है ये क्या होती है? अर्न्ड इनकम होती है। ये क्या है? हाउस होल्ड अर्न करता है, इसलिए इसे अर्न्ड इनकम कहते हैं। ठीक है, तो this is the difference between transfer income and factor income. ठीक, और नेशनल इनकम कैलकुलेट करने में हम किसको यूज करेंगे? फैक्टर इनकम। ठीक, यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ नॉर्मल रेजिडेंट कौन होते हैं। तो नॉर्मल रेजिडेंट के दो फीचर है। नॉर्मल रेजिडेंट कौन होता है? नॉर्मल रेजिडेंट के दो फीचर है। पहला क्या है? जो नॉर्मली रिसाइड करे इन द कंट्री कंसर्न। अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो नॉर्मल रेजिडेंट कौन है? वो पर्सन जो नॉर्मली रिसाइड करे, यानी रहे किस कंट्री में, जिस भी कंट्री की बात हो रही है। अगर इंडिया की बात हो रही है तो वो पर्सन जो नॉर्मली इंडिया में रिसाइड करे, रहे, उसे कहेंगे नॉर्मल रेजिडेंट। ये पहला फीचर। दूसरा फीचर क्या है कि जिसका centre of economic interest lie करे इन दैट कंट्री। यानी अगर मैं इंडिया की बात करूं, यानी वो पर्सन जो अपने जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब प्रोडक्शन, कंजप्शन, इन्वेस्टमेंट, वो सब इंडिया में ही करे, ठीक है, यानी उसका पूरा इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है वो उसका सेंटर इंडिया ही है, तो उसे क्या हम कहेंगे? नॉर्मल रेजिडेंट। ठीक, एक बार फिर से बता रही हूँ, नॉर्मल रेजिडेंट का सेकंड फीचर क्या है? जिसका centre of economic interest lie करे, ठीक है, इंडिया में, उसे हम कहेंगे नॉर्मल रेजिडेंट। अच्छा, ये मैं इंडिया के रिस्पेक्ट में बता रही हूँ, बट ये किसी भी कंट्री के लिए है। अगर हम किसी एक्स कंट्री की बात करें तो एक्स कंट्री का नॉर्मल रेजिडेंट कौन होगा? जो उस एक्स कंट्री में रिसाइड करे और जिसका सेंटर ऑफ इकोनॉमिक इंटरेस्ट उस एक्स कंट्री में हो, वो वहां का रेजिडेंट। अगर हम इंडिया की बात करें तो जो पर्सन इंडिया में रिसाइड करे, नॉर्मली रहे, ठीक है, उसे नॉर्मल रेजिडेंट कहेंगे, और जिसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है इंडिया में हो तो उसे हम नॉर्मल रेजिडेंट कहेंगे। अब सवाल ये आता है कि इकोनॉमिक इंटरेस्ट मतलब क्या होता है? इकोनॉमिक इंटरेस्ट मतलब जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है हमारी, ठीक है, जैसे हमारा जो प्रोडक्शन है, ठीक है, जो भी कंजप्शन है, जो भी चीजें हम कंज्यूम करते हैं, जो भी इन्वेस्टमेंट वगैरह हम करते हैं, वो सब इसी कंट्री में हो, ठीक है। अगर हम हम अपने लोगों की बात करें तो हम लोग जो भी हमारी जो जॉब वगैरह है, ठीक है, जो हम जॉब करते हैं वो क्या यहीं पे कर रहे हैं, इंडिया में ही कर रहे हैं। हमारा जो कंजप्शन है, जो भी चीजें हम कंज्यूम करते हैं वो यहीं की करते हैं, और हम इन्वेस्टमेंट वगैरह भी यहाँ पे करते हैं, तो we are the normal resident of the country, ठीक है। तो this is the normal resident, और हम रिसाइड भी यहीं कर रहे हैं, तो we are the normal resident, ठीक। अब एक होता है नॉर्मल रेजिडेंट के साथ ही एक होता है non resident of a country. Non resident of a country, non resident कौन होते हैं, ठीक है, इन दोनों के बीच में भी डिफरेंस आना जरूरी है, क्योंकि जो नॉन रेसिडेंट होते हैं ना, उनकी इनकम नहीं कंसीडर की जाती है जब नेशनल इनकम कंप्यूट करते हैं हम।
फिर से बोल रही हूँ, नॉन रेसिडेंट जो होते हैं उनकी इनकम नहीं इंक्लूड की जाती है जब नेशनल इनकम कैलकुलेट करते हैं। जो नॉर्मल रेसिडेंट होते हैं उन्हीं की इनकम कैलकुलेट की जाती है, इंक्लूड की जाती है, ठीक है। तो जरा समझ लेते हैं ये नॉन रेसिडेंट कौन होते हैं। तो नॉन रेसिडेंट बेसिकली क्या, देखिए नाम से ही समझ में आना, आ, समझ में आ रहा है, नॉन रेसिडेंट यानी जो रिसाइड न करे, ठीक है, जो इंडिया में नॉर्मली ऑर्डिनरी रिसाइड न करे, इंडिया के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें, जो नॉर्मली इंडिया में रिसाइड न करे वो क्या है, नॉन रेसिडेंट। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर कोई फॉरेनर है, टेक्निकल एक्सपर्ट है, वो इंडिया में काम करने के लिए आया है, but for but for a very short period of time, एक साल से कम समय के लिए कोई एक्सपर्ट है वो काम करने के लिए आ रहा है, तो वो क्या है, नॉन रेजिडेंट ऑफ कंट्री, तो उसकी जो इनकम है वो नेशनल इनकम में नहीं इंक्लूड होगी, ठीक है। जो एम्बेसडर्स हैं, जो बाहर की कंट्रीज के एम्बेसडर हैं जो इंडिया में हैं, उनकी भी जो इनकम है वो नेशनल इनकम में नहीं इंक्लूड होगी, ठीक है। जो आईएमएफ है, डब्ल्यूएचओ है, वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, इस टाइप के जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसमें जो फॉरेनर्स काम कर रहे हैं उनकी जो इनकम है वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगी क्योंकि वो नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। और क्या हो सकता है, और जैसे कोई अगर फॉरेनर है जो वर्क कर रहा है इंडियन एम्बेसी में, ठीक है, तो उसकी भी इनकम इंक्लूड नहीं होगी। तो ये सब क्या होते हैं, नॉन रेसिडेंट, राइट। तो this is all about the national income. तो नेशनल इनकम में अब आपको समझ में आ गया है कि किन की किन की इनकम इंक्लूड करेंगे, नॉर्मल रेजिडेंट की इनकम इंक्लूड करेंगे, नॉन रेसिडेंट की इनकम नहीं इंक्लूड करेंगे, ठीक है। नॉर्मल, नॉर्मल रेजिडेंट की इनकम इंक्लूड करेंगे, नॉन रेसिडेंट की इनकम नहीं इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो चलिए, this was all about today's lecture, यही था पूरा आज के लेक्चर का कंटेंट। तो आई होप अब आपको समझ में आ गया है कि नेशनल इनकम क्या होती है। तो national income is the sum total of, national income क्या होता है, टोटल ऑफ फैक्टर इनकम जो नॉर्मल रेजिडेंट, फैक्टर इनकम जो नॉर्मल रेसिडेंट, किसी भी कंट्री का जो नॉर्मल रेजिडेंट जो भी फैक्टर इनकम अर्न करता है किसी फाइनेंशियल ईयर में, उसको हम कहते हैं, फाइनेंशियल ईयर या अकाउंटिंग ईयर में, उसको हम कहते हैं नेशनल इनकम, उसको हम नेशनल इनकम कहते हैं, ठीक है। तो दो चीजें ध्यान रखनी है, एक फैक्टर इनकम और एक नॉर्मल रेसिडेंट। नॉर्मल रेजिडेंट जो फैक्टर इनकम अर्न करता है किसी भी अकाउंटिंग ईयर में, उसको हम कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, नेशनल इनकम, ठीक। तो चलिए आज का लेक्चर मैं यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। अगले लेक्चर में मैं आपको पढ़ाऊंगी नेशनल इनकम के जो रिलेटेड एग्रीगेट्स हैं, जो आठ एग्रीगेट की मैं बात कर रही थी ना, वो हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। फिर कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, gross, net, domestic, national, price, market price, factor price, ठीक है, इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो भी समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और फिर डोमेस्टिक प्रोडक्ट कैसे डोमेस्टिक इनकम के बराबर होता है, तो ये सारे कॉन्सेप्ट हम अगले लेक्चर, लेक्चर नंबर 41 में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर मैं आज का लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करती हूँ, मिलते हैं हम अगले लेक्चर में।
और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि हाउ वाज दिस लेक्चर। आपके लिए कमेंट्स का, आपके लाइक्स का मुझे हमेशा इंतज़ार रहता है। हम आपके लिए घंटों निकालते हैं, मैं फिर से बोलूँगी, हम आपके लिए घंटों निकालते हैं, आपको केवल एक मिनट निकालना है, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए, तभी मैं इसी तरीके से वीडियो लाती रहूँगी, ठीक है। आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। ये एक तरीके से हमें मोटिवेशन प्रोवाइड करते हैं, तो हमें मोटिवेट करते रहिए ताकि हम वीडियोस लेक्चर लाते रहें। आपके एग्जाम भी आने वाले हैं, ठीक है, आप लोगों के सेमेस्टर एग्जाम आने वाले हैं, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करते रहिए ताकि हम ऐसे ही वीडियो लाते रहें, ठीक। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.